हेलो स्टुडेंट्स अभी हम स्टार्ट करें आपकी एक्सेसाइट 12C तो इसमें आपको सब्ट्रेक्ट करना है तो सब्ट्रेक्ट सिंपली बिल्कुल जैसे आप करते आए हैं वैसे ही करना है जैसे 5-0, 5, 1-1, 0, 0-6 तो यह नहीं होगा कप कर लेंगे तो हो जाएगा यहां पर 10, 10-6, 4 यहां पर बचेगा आपका 4, कर लेंगे तो 14 हो जाएगा 14-7, 7 यहां पर बचेगा 6, 6-4, बिल्कुल ऐसे ही आप इसको सब्ट्रेक्ट कर देंगे तो I hope आपको first question में तो कोई doubt आएगा नहीं लेकिन इसके बाद हम चलते हैं आपका जो second और third question है इसको आप कर लेंगे तो इसके बाद है आपका question number second find the difference between आपको इनको भी में difference find करना है 25 लिटर and 17 लिटर 478 लिटर तो आप इसको कैसे लिखेंगे तो पहले तो आपको जैसे बताया था addition वाले में आप यहां पे लिटर और यहां पे milliliter लिखेंगे तो लिटर कितना दिया है आपको 25 milliliter इसमें नहीं दिया है तो उसके लिए आप 0 लगाएंगे कितने लगाएंगे 3-0 लगाएंगे तो अभी आपको बता था कि 3-0 क्यों लगानी है तो मिलिलिटर के लिए 3 स्पेस आपके होते हैं ठीक है इसके बाद आपको दिया है 17 लिटर and 478 मिलिलिटर 17 लिटर 478 मिलिलिटर इनका difference आपको find करना है तो अब यहां पर आपको minus करना तो 0 में से 8-9 नहीं होगा तो आप करें लेके आएंगे 5 से तो जब यहां पर चाहिए बीच में जितने भी 0 लें वहां पर 9 बन जाता है यहां को पता होगा तो 10-8-7-9-7-5-5 यहां पर बचा है आपका 4 तो यहां से करें लिएंगे सब्सक्राइब कर सकते हैं तो आई होप आप सभी क्वेशन ऐसे कर लेंगे इसके बाद है आपका थार्ड तो थार्ड क्वेशन में क्या करना है सब्ट्रेक्ट करना है किसको करना है इसको उपर लिखेंगे इसमें से सब्ट्रेक्ट करेंगे इसको नीचे लिखेंगे देखो कुछ को हम कहते हैं अभी तो इसमें आप वही जो आपको बताए गया है लीटर मिली लीटर तो लीटर कितना था इसमें तो पहले हम आपको बताए हैं कि यह आपको लिखना है तो इसके साथ दिया गया है और यह आपका 280 लिटर 716 अब इनका आपको सब्ट्रैट करना है इसको तो यहां से आप 5 में से 6 को माइन्स करेंगी तो नहीं होगा तो हम ले लेंगे यहां से कैया यह तो कितना हो जाएगा 15 15-6 9 यहां पर बच्छेगा 4 4-1 3 यहां से कैया लेगे जाएगे तो हो जाएगा 13 13-7 6 यहां पर बच्छेगा 8 8-0 8 8-8 0 & 3-2 1 तो यह आपका सब्ट्रैक्ट हो जाएगा ऐसे तो आई होप आपको यह समझ आ गया होगा तो एक है किल डाउट आज आप पूछ सकते हैं थैंक्यू अहां इसके बाद आपका सिधा 13 चैप्टर स्टार्ट होगा इसमें अभी गुच्छ जो आपके वर्ट में वाले समय वह अभी नहीं कर रहे हैं तो इसके बाद सिधा हम 13 चैप्टर स्टार्ट करें हैं आपके बाद स्टार्ट आपके बाद स्टार्ट आपके बाद सकते हैं